लिपिट मिटापोलिजम का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बीटा ऑक्सिडेशन ऑफ साचुरेटेट फैटी एसे जिसमें हम पार्मेटिक एसिट का एक्जामपल लेके इसे समझेंगे हमें पता है लिपिट हमारे सेल स्ट्रक्चर और फॉंक्शन के लिए बहुत नहीं होता है तो हमारे शरीर में जितना लिपिट प्रेजेंट है उसका अबाउट 80-90% हिस्सा ट्राइग्लिसरॉल है जिसमें जिससे हम न्यूट्रल फैट या डीपोट फैट भी कहते हैं और यह फैट स्टोर होता है हमारी बॉड़ी की एडिपोस टिशू में जो की बॉ इंसुलेटिंग मटीरियल की तरह भी काम करता है जिसके कारण अपना बॉड़ी टेंपरेचर मेंटेन कर पाते हैं अब आपके दिमाग में यह सवाल आ सकता है कि हमारे बॉड़ी में केवल फैट को ही फ्यूल रिजर्व के फॉर्म में क्यों यूँज किया जाता है पहला तो यह है कि फैट एनर्जी का एक कंसेंटरिट फॉर्म है मतलब फैट के अगर एक ग्राम से आपको नौ कैलरी एलर्जी मिलती है तो वहीं पर एस कंपेर टू फैट ग्लूकोज और प्रोटीन से आपको अबाउट चार कैलरी पर ग्राम एनर्जी मिलेगी इसलिए फैट ए pass the internet प्रोटीन के रूटरेज में उसर्म नहीं होगा जबकि टेस बैडीत एस आपकोज़ान मेंगी जोते मिल्जी कृन का एक स्टोर does पहसन का बॉड़ी में और एक की पारेजिदो प्रम एक स्टोर होता है जो लगभग एक लाग कैलोरी इनर्जी के बराबर होता है अगर इतनी अधी कूर्जा को ग्लाइकोजन के फॉर्म में स्टोर किया जाए तो परसन का बॉड़ी वेट लगबग 55 किलो बढ़ जाएगा यानि अबाउट 125 किजी हो जाएगा तो अब आप समझ सकते हैं कि एवॉलूशन के समय आखिर फैट को ही क्यों फ्यूल रिजर्व जुना गया ट्राइकलिसाइट के अलावा भी हमारी बॉड़ी में बहुत सारी लिपिट्स हैं जैसे कि फॉस्पोलिपिट ग्लाइको लिपिट कोलिस्ट्रॉल एड्सेप्टरा तो शुरुवात में यह समझा जाता था कि लिप धीरे धीरे फिर बीटा ऑक्सिडेशन और अलग-अलग फैटी असेड में टॉबलिजम की खोज हुई कि फैटी एसीड एक तरह का लिपिड है सो बीटा ऑक्सिडेशन अब साचुरेटेटिट को समझते हैं साचुरेटिट और अंदर तो आपको पता ही होगा साचुरेटि क्या है जिसमें double bond या single बॉण्ड ना हो केवल single bond हो ऐस से फैटी हिवाबज में झायां ऐसे फैटी एसे है जिसमें double bond triple bond प्रिजेंट होता है ऊसे उसीडिशन और फैटी ऐसीड प्रोड्डूस काने का एक प्रोसेज क्या आख आख आक्सिडेशन के you अह है अल्फा-ॉकसिडेशन यहाँ बीटा ऑक्सिडेशन कहने का मतलब है यहाँ पर जब ऑक्सिडेशन होगा तो अल्फा और बीटा कारवन के बीच का बाउंट उटेगा अल्फा-ॉकसिदेशन में इन दोनों की बीच का बाउंटट टूता है औरalgia में इधर का ठीक है किसी भी चैन में अल्फा बीटा गामा नेमिंग की जाती है तो सबसे पहले नूप नाम के एक साइंटिस्ट ने नाइंटीन फाइब में स्टडी किया था इसलिए इसे नूप ऑक्सिडेशन थेवरी भी कहा जाता है और यहां पे बीटा ओक्सिडेशन बीटा ऑक्सिडेशन इसलिए इसे बीटा ओक्सिडेशन कहा जाता है और इस रिजल्स इन दी सिक्वेंशल रिमुवल अफ टू कार्बन फ्रेग्मेंट एसे टाइल को ए आफ्टर प्रोड़क्शन एसे टाइल को एस फेड डारेक्ली इंटू दी क्रिप साइकल तो पहले तो आप यह अंतर समझ लीजी ऐसे टाइल को गशी को गिसने को और कार्बन का जुड़ा होता है मतलब सचैनल अगर मैं पालमेटर सिथ कहों तो पालमेटर की सिथ क्युक्ति सोलाbbe कर्वन वाला है तो यहां पर सिद फौर्टाइन होगा ठीक है और गयोग ब सिटःल कौई इसप्टाइल में केवल में थाइल ग्रूप होगा डिक बीटा ऑक्स्टिन सबसे पहले अक्टिविशन होता यहां रिंप्टिछर क Till Spring चाल में होता है उसके बाद whole जो है gardening में क्योंकि इसका जो माईयो कॉंट्रिया का इनर माईय अन मेंब्रेन है यहांपे एक सटल हो तो होता है उसITYly यह यह cytosol से mitochondria में ट्रांस्पोर्ट होगा और बीता oxidation होगा फिर मेन बीता ओक्सिदेशन होगा mitochondrial मैटरिक्स में ठीक है तो यह 3 स्टेपंवर्व होतेifter हैं जो कि यह दाइकराम बहुत इंपॉर्टेंट है इसको आप याद रखेगा बनाके प्रैक्टिस करिएगा यहां से यहां तक यह फर्स्ट स्टेज है उसके बाद सेकेंड स्टेज है यहां कार्निटीन सटल सिस्टम होता है जो इनर मैंटो कॉंडियर में में प्रिजन होता है उसके बाद थर्ड है जो की प्रॉपर बीटा ऑक्सिडेशन है इसमें last में दो Acetyl Co A बनते हैं बहु हम पहले ये देखते हैं पहला step है Activision of fatty acids fatty acids are activated to Acetyl Co A by thyokinase और Acetyl Co A Synthetase the reaction occurs in two steps यहां पर ये steps है and requires ATP Co-enzyme A and mg2 Plus Magnesium 2 Plus fatty acids reacts with the ATP to form Acetyl adenylate which then combines with co-enzyme A to produce acyl-CoA in the activation to high energy phosphates are utilized since ATP is converted to phosphate the enzyme inorganic phosphate is hydrolysis to phosphate the immediate elimination of inorganic phosphate inorganic pyrophosphate makes this reaction totally irreversible so see simple language change में समझते हैं यह fatty acid convert होगा acyl-adenylate में उसके बाद acyl-CoA में तो fatty acid से acyl-CoA का conversion यहाँ पर यहाँ पर एक्टिविशन stage कहते हैं तो एक्टिविशन अप्टिविशन अप्टिविशन दो step का process है पहले में क्या होगा fatty acid acyl-adenylate में convert होगा with the help of enzyme thaiokinase और उसके बाद फिर acyl-adenylate convert होगा acyl-CoA में यहाँ पर कोई enzyme इससे जोड़ता है ठीक है तो thaiokinase का जब reaction होता है तो यहाँ पर एक ATP यूटिलाइज होगा acyl-adenylate के formation के लिए तो यहाँ पर जो pyrophosphate release हो रहा है यह inorganic pyrophosphate है और यह orthophosphate है इनorganic pyrophosphate से pyrophosphatase enzyme के presence में यह orthophosphate में convert हो जाता है इसलिए चुकि यहाँ पर हो phosphorus निकल गया पूरा यहाँ से पूरा separate हो जाता है इसलिए यह reaction पूरी तरह से reversible हो जाती है मतलब fatty acid अगर activated form में convert हो होगा मालेज यह palmitic acid कहें जोकि 16 carbon compound है palmitic acid जोकि एक फैटी acid है जब activate होगा तो वह पाल्मेटाइल कोई में convert होगा एसल की जगह यहाँ पर आजगा पाल्मेटाइल क्योंकि यहाँ पर यह आर की जगह पाल्मेटी के सिट का carbon group जुड़ेगा सो पाल्मेटाइल कोई में convert होगा उसके बाद यह activate होगा और आगे फिर second step में enter करेगा तो यह होगा activation of fatty acid देखें पाल्मेटी के सिट को डारेक्टली पाल्मेटी के सिट का डारेक्ट बीटा ऑक्सिडिशन नहीं हो सकता उसका एक्टिविशन ज़रूरी है किसी भी saturated fatty acid का डारेक्ट धार्ड डारेक्ट माई्टो कॉंड्रियाल में एक्टिविशन नहीं होता पहले उसका साइट्रोसोल में अक्टिविशन होगा उसके बाद वो सटल सिस्टम के थ्रू माईटो कॉंड्रियाल मेक्ट्रिक्स में एंटर करेगा फिर उसका वहां पे प्रॉपर बीटा ऑक्सिडिशन होगा सेकेंड स्टेप है ट्रांसपोर्ट अपरसाइल को एंटू क्युंड को विएएट निए इनर मैटो कॉंडियल मेंबरेन इस इंप्रमीबल तू ऐसे सट्प्स त्रॉप अज़िशन कार्णेटीं सत्प्सक्रियर सिस्टम से कार्निटीं सतब्सक्रीच आपे इस ट्रॉच्बेट सटीट फैसिट एडरंसवर्टीट इंगोटासिट फा Acyl transferase 1, present on the outer surface of inner mitochondrial membrane. The Acyl carnitine is transported across the membrane to mitochondrial matrix by a specific carrier protein. Carnitine Acyl transferase 2, found on the inner surface of the inner mitochondrial membrane, converts Acyl carnitine to Acyl-CoA. The carnitine released returns to cytosol for reuse. अब यह second step को simple से समझें, diagrams के थुरू. So, acetyl-CoA यहाँ पे हैं, यह inner mitochondrial membrane है. ठीक है, यह acetyl-CoA cytosol में हैं. अब यह inner mitochondrial membrane की outer surface पे, यह outer surface है, inner mitochondrial membrane का, यह inner surface है. So, outer surface पे प्रेजन होता है Carnitine Acyl transferase 1-engine. इस enzyme, यह enzyme catalyze करता है Acyl-CoA के, Acyl-Carnitine में, transfer, formation को. ठीक है, यहाँ पे यह CoA enzyme release हो जाएगा, और यह acyl, यहाँ पे जो Carnitine present है, साइटोसol में, उससे combine होगा, और form करेगा Acyl-Carnitine. यह Acyl-Carnitine, फिर यह specific carrier protein के थुरू, inner mitochondrial membrane के inner surface पे जाएगा. यह inner surface पे, यहाँ पे present होता है Carnitine Acyl-Transferase 2-engine. यह क्या करता है, Acyl-Carnitine से Carnitine को अलग करता है, और इसे वापस साइटोसol में भिज देता है. और यह जो Acyl है, वो co-enzyme से bind करेगा, वापस Acyl-Carnitine में convert होगा. पालमेटी किस्योट के केसमें, यह पालमेटाइल-Carnitine में convert होगा. ठीक है, बीटा ओक्सिडेशन प्रॉपर, यह third step है, जो की होता है, mitochondrial matrix में, इसको याद रखेगा. So, each cycle of beta-oxidation liberating a 2-carbon unit, acetyl-CoA occurs in a sequence of 4-reaction. पहला है, oxidation, उसके बाद फिर hydration, उसके बाद फिर oxidation, उसके बाद cleavage. ठीक है, तो पहले step में क्या होगा, Acyl-CoA undergoes dehydration by an FAD-dependent flavoy enzyme. Acyl-CoA dehydrogenase, a double bond is formed between alpha and beta carbons, hydrates 2 and 3 carbons. Hydration, anoyl-CoA hydrates brings about the hydration of the double bond to form beta-hydroxyacyl-CoA oxidation. beta-hydroxyacyl-CoA dehydrogenase catalyzes the second oxidation and generates NADH. The product formed is beta-keto-acyl-CoA. उसके बाद फिर फ्ट बाद फिर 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 रेक्शन इन बीटा oxidation is the liberation of 2-carbon fragment. Acetyl-CoA form Acyl-CoA. This occurs by a thio. Lytic cleavage catalyzed by beta-keto-acyl-CoA thiolyse or simply thiolyse. The new Acyl-CoA containing 2-carbon lates, then the original re-enters the beta-oxidation cycle. The process continues till the fatty acid completely oxidizes. अब इसको समझे यह पाल्मिटाइल-CoA है. या कोई भी fatty acid, activated fatty acid है. या Acyl-CoA. तो जो Acyl-CoA है, वो FAD के presence में hydrogenation, इसका oxidation होगा. Dehydrogenation के कारण, यहाँ पे alpha और beta कारण बन के बीच, double bond बनेगा. उसके बाद, यह, with the help of enzyme, Acyl-CoA dehydrogenase, trans-dell-square enyle-CoA में convert होगा. उसके बाद, फिर enyle-CoA hydrates, enzyme के कारण, और H2 के presence में इसका hydration होगा. जिसके कारण, यहाँ पे beta-hydroxy-acyl-CoA बनेगा. जो कि beta-hydroxy-acyl-CoA dehydrogenase enzyme के द्वारा वापस, यहाँ पे oxidation होगा. जिससे NADH बनेगा. यानि यहाँ पे यह energy produce करने का step है. और उसके बाद क्या होगा? कि further इसका cleavage होगा. तो cleavage में क्या होगा? जो acetyl-CoA group था, वो acetyl-CoA से अलग होगा. और यह तब तक होगा, जब तक कि last में दो acetyl-CoA ना release हो जाए. बदब last में दो acetyl-CoA ना बच जाए. जैसे कि palmytile-CoA के case में, यहाँ पे आठ बार यह process चलेगा, beta-oxidation का. क्योंकि last में फिर acetyl-CoA बनेगा, दो acetyl-CoA हमें मिलेगा. अब इसमें energy कितना मिला? पार्मेटी-CoA के oxidation से? वो देखते हैं. reaction कुछ इस तरह होगा? यह reaction summary है. तो यह पार्मेटायल-CoA लिखा रहेगा, तो confused मत होईएगा. यह activated form है. अच्छली में इसी का beta-oxidation होता है. साथ cycle चलते हैं. beta-oxidation के. पार्मेटी-CoA केसिट के केस में. तो यहाँ पे 7 FADH2, जो कि oxidize होगा, electron transport system में. और हर FADH2 देता है 2 ATP, तो उसके हिसाब से 14 ATP यहाँ पे yield होगा. और salmon NADH form हुआ था, जो कि ETC में जाके 3 ATP देता है. तो यहाँ पे 21 yield होगा. और acetyl-CoA से मिलेगा, जो कि citric acid cycle में जाएगा. तो उसके oxidation से मिलेगा 96 ATP, यहाँ कि 1 acetyl-CoA प्रोवाइट कराता है 12 ATP, तो 12-8-96. और total energy form 1 mole of polymetyl-CoA, from 1 mole of polymetyl-CoA is 131, तो काफी ज़्यादा energy है. एनर्जी कुछ यूटिलाइज भी हुआ था, शुरू में. तो यहाँ पे 2 ATP ही माइनस कर देंगे. टोटल net energy yield क्या होगा? 129. यह पाल्मिटेट वर्ड यूज हुआ है. अच्छली पाल्मिटिक एसिड जो है, वो अबाउट 7 pH पे पाल्मिटेट में करनवार्ट हो जाता है. तो यह cycles कुछ इस तरह चलेंगे. और यहाँ पे एक overview देख सकते हैं, पाल्मिटेट एसिड के oxidation का. So this is the end of the video and here's the quote. I can't change the direction of the wine, but I can adjust myself to always reach my destination. यह एक American actor है, उनका quote है. मैं हावा की दिशा तो नहीं बदल सकता, लेकिन मैं अपने पालों को अपने गंटाविक तक पहुशने के लिए समायोजित कर सकता हूँ. मतलब हम ऐसा नहीं है, अपनी परिस्तितियों को तो, मतलब परिस्तितिया तो आएगी, अलग-अलग परिस्तितिया आएगी, पर हम उन परिस्तितियों के अनुशार चलने लगे तो बतलब हम हमारी जो परिस्तिति है उसको ना बदले जब तक हम नहीं चाहेंगे तब तक वो नहीं बदलेगी इसलिए एक मरह स्थिति बनानी पड़ेगी जिससे हम अपनी खराब परिस्तितियों से उबर सके अच्छी परिस्तितियों की ओर बढ़ सके थेंगे सो मच लाइक से और सब्सक्राब टी यूजी फामा गईट